दोस्तों, इस वीडियो में हम GST का एक बहुत ही इम्पोर्टेंट अपडेट डिस्कस करने वाले हैं। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा ताकि कोई भी इम्पोर्टेंट अपडेट अपलोड हो उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो जी हाँ, ये काफ़ी इम्पोर्टेंट अपडेट है आप सभी के लिए। GST पोर्टल पर अब एक फंक्शनैलिटी आ चुकी है जो आपके लिए किस तरह से मुसीबत बन सकती है, वो चलिए हम जानते हैं। The taxpayers who avail ITC fraudulently, जो भी टैक्स पेयर फ्रूडेंटली आईटीसी ले रहे हैं और furnish details of output supply in form GSTR 1 for one or more tax period in excess of their liability in GSTR 3B। जी हाँ, अब आप सभी के लिए ये बहुत ही बड़ी आ, कह लीजिए कि अलर्ट है कि अगर आप फ्रॉडुलेंट पर्पस के थ्रू आईटीसी क्लेम कर रहे हैं या फिर आप अपनी GSTR 1 के अंदर जो सप्लाई दिखा रहे हैं वो आपकी GSTR 3B से एक्सेस है, यानी कि GSTR 3B में तो आपने कम दिखाई है लेकिन GSTR 1 में आपने ज़्यादा अगर सप्लाई दिखाई है, आउटवर्ड सप्लाई आपने ज़्यादा दिखाई है, shall now be suspended on the portal. तो आपका जो रजिस्ट्रेशन है वो सस्पेंड कर दिया जाएगा पोर्टल पर। तो ये अलर्ट आपके लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट है। क्या कहने कह रहे हैं, taxpayer who avail ITC fraudulently और furnish the details of outward supply in GSTR 1 for one or more tax period, even एक या एक से अधिक टैक्स पीरियड के लिए भी in excess of liability in 3B shall now be suspended on the portal. तो उनके रजिस्ट्रेशन को पोर्टल पर सस्पेंड कर दिया जाएगा। The taxpayer shall be intimated, लेकिन आपको पहले इंटीमेशन भी दी जाएगी इसकी, shall be intimated about the suspension in form GST REG 31 requiring them to explain within 30 days, और आपको 30 दिन का समय दिया जाएगा why their registration should not be cancel, कि हम आपका रजिस्ट्रेशन कैंसल क्यों ना करें। तो फ्रूडेंटली अगर आप कोई आईटीसी ले रहे हैं या अपनी 3B में तो आप कम LIABILITY दिखा रहे हैं और GSTR 1 में आपकी LIABILITY ज़्यादा है एक या एक से अधिक टैक्स पीरियड्स के लिए, तो आपका पोर्टल अब रजिस्ट्रेशन सस्पेंड कर सकता है और आपको इंटीमेशन भेजी जाएगी REG 31 के फॉर्म में और 30 दिन का समय आपको दिया जाएगा कि हम आपका रजिस्ट्रेशन कैंसिल क्यों ना करें। तो अगर अब आप इस तरह की कोई भी मिस्टेक्स कर रहे हैं तो आपके लिए ये बहुत ही इम्पोर्टेंट वार्निंग है कि पोर्टल पर ये फंक्शनैलिटीज़ अब आ चुकी हैं।
नेक्स्ट एक और इंपॉर्टेंट फंक्शनैलिटी की बात मैं इस वीडियो में करना चाहूँगी। नेक्स्ट एक GSTR 3B late fees के तो चेंजेस आपको ऑलरेडी पता है कि पोर्टल पर इम्प्लीमेंट हो चुके हैं, क्योंकि फर्स्ट जून से आपकी GSTR 3B की जो लेट फ़ीस है वो अब चेंज हो चुकी है। जो लेट फ़ीस लग रही है वो एक बार आपको दोबारा से मैं बता दूं, अगर आपकी निल रिटर्न है तो मैक्सिमम पाँच सौ रुपये, निल के अलावा अगर आपकी रिटर्न है डेढ़ करोड़ तक आपका टर्नओवर है तो दो हज़ार रुपये, डेढ़ से पाँच करोड़ का टर्नओवर है तो पाँच हज़ार रुपये, और बाकियों के लिए पाँच करोड़ से ज़्यादा अगर आपका टर्नओवर है तो वही दस हज़ार रुपये वाली लेट फ़ीस आपको पे करनी है। तो ये चेंजेस तो ऑलरेडी पोर्टल पर इम्प्लीमेंट हो चुके हैं। इसके अलावा दोस्तों पोर्टल पर एक और नई फंक्शनैलिटी रिलीज़ की गई है जिसमें कि आप स्टेट वाइज स्टैटिस्टिक्स देख सकते हैं for quarter April to June का, जो अभी अवेलेबल करवाया आपको डाउनलोड सेक्शन में, जहाँ पे आपको रजिस्ट्रेशन थ्री बी कितनी फाइल हुई है, G S T R one tax collection कितना हुआ है, ये इंफॉर्मेशन आपको पोर्टल पर मिल जाएगी। तो ये इम्पोर्टेंट जो चेंजेस हैं, जो फंक्शनैलिटी है वो पोर्टल पर आ चुकी है। मेरा मकसद इस वीडियो को शेयर करने का ये था कि ये जो इम्पोर्टेंट अभी आपके साथ मैंने अलर्ट शेयर किया है सस्पेंशन को लेकर के, इसे आप थोड़ा सीरियसली लीजिएगा, क्योंकि GST के काफ़ी सारे रजिस्ट्रेशन हैं जो इन छोटी-छोटी कारणों की वजह से सस्पेंड हो जाते हैं, कैंसिल हो जाते हैं और फिर उनको रिवोक कराने में कितनी परेशानियां आती है वो तो आप सभी जानते ही हैं। तो कृपा करके इस तरह की मिस्टेक्स मत कीजिएगा, कोशिश कीजिएगा आपकी थ्री बी और GSTR 1 के बीच कोई भी मिसमैच ना रहे।